अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के Kahkasha book का चैप्टर नंबर फर्स्ट। आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि कहकशां स्टार्ट कीजिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, आज से स्टार्ट है आप लोगों का फर्स्ट चैप्टर जो है आप लोगों का Kahkasha book का, वो है Najir Ahmad ki kahani। क्या है? Najir Ahmad ki kahani। और इस चैप्टर के राइटर, लेखक, लेखक को उर्दू में क्या बोलते हैं? मुसन्निफ़। तो इस चैप्टर के मुसन्निफ़ कौन है? तो mirja Farhatullah beg। ठीक है, कौन है? Mirza Farhatullah beg। और यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिए, ये जो Najir Ahmad ki kahani है ये क्या है? अफसाना है कि गज़ल है कि नज़्म है कि मरसिया है, इंशाइया है, ये क्या है? तो जो Najir Ahmad ki kahani, ये जो चैप्टर है ये एक खाका है। अब बात आती है कि khaka kise kahte hai। तो देखिए, किसी भी इंसान के ज़िंदगी के एक पहलू के ज़रिए उसके शख्सियत, उसकी पर्सनालिटी यानी कि उसका व्यक्तित्व को ज़ाहिर कर देना लिखकर, उसी को लिखे हुए को बोला जाता है खाका। जैसे कि मैं ही हूँ और कोई इंसान है जो मेरी ज़िंदगी के हर एक पहलू को देख रहा है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी मैं किस तरह की हूँ ये रोज़ मेरे हर ज़िंदगी के हर पहलू को देख रहा है, और उसी मेरी ज़िंदगी के एक पहलू के ज़रिए उस एक पहलू को लिखकर और ये बता दे कि मैं किस तरह की इंसान हूँ, मतलब किस मेरा व्यक्तित्व कैसा है, मेरी शख्सियत कैसी है, मेरा पर्सनालिटी कैसा है, तो उसको लिखे हुए को बोला जाएगा खाका। ठीक है, तो समझ में आ गया, किसी भी इंसान की शख्सियत की पहचान करा देना कि वो किस तरह से, किस तरह का इंसान है उसके ज़िंदगी के एक पहलू के ज़रिए। ठीक है, तो उसी को बोला जाता है, उस लिखे हुए को बोला जाता है खाका। और जो खाका लिखता है उसको बोला जाता है khaka negar, और खाका जब लिखा जाता है, खाका लिखने को बोला जाता है khakanegari। ठीक है, तो यहाँ पर जो है Najir Ahmad ki kahani ये एक खाका है, और ये खाका किस पर लिखा गया है? नज़ीर अहमद पर लिखा गया है। इसमें जो नज़ीर अहमद है इनके व्यक्तित्व, इनकी शख्सियत के बारे में बताया गया है। और लिखने वाली कौन है, khaka negar कौन है? Mirza Farhatullah beg। ठीक है, कौन है? Mirza Farhatullah beg। इन्होंने ही नज़ीर अहमद के ज़िंदगी के एक पहलू को उजागर करते हुए ये बता दी है कि नज़ीर अहमद जो है वो उनकी शख्सियत कैसी है, उनका व्यक्तित्व कैसा है। ठीक है, तो यहाँ पर तो क्लियर हो गया। और एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर जो नज़ीर अहमद है वो टीचर रहते हैं mirja Farhatullah beg के। जब मैं आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ाऊंगी तो बताऊंगी। ठीक है, नज़ीर अहमद जो है वो टीचर रहते हैं mirja Farhatullah beg के, और mirja Farhatullah beg जो है वो स्टूडेंट रहते हैं नज़ीर अहमद के। और इसीलिए ये अपने स्टूडेंट लाइफ में जब नज़ीर अहमद के पास जाते थे पढ़ने के लिए, तो उस वक्त का नज़ीर अहमद का व्यवहार को देखकर mirja Farhatullah beg उसी ज़िंदगी के स्टूडेंट लाइफ, उसी ज़िंदगी के पहलू को उजागर करते हुए उन्होंने ये बता दी है कि Najir Ahmad जो है वो किस तरह के इंसान है, शख्सियत कैसी है, ठीक है। तो ये अपने स्टूडेंट लाइफ में इस कहानी में बताए हैं, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब ज़रा हम लोग mirja Farhatullah beg यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में कुछ डिटेल्स जान लेते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है, इसलिए जानना ज़रूरी है। तो देखिए, mirja Farhatullah beg जो है ये उर्दू के पहले khaka negar कहे जाते हैं। उर्दू के पहले khaka negar यानी कि यही वो इंसान है जिन्होंने पहला खाका लिखा है। और इनका पहला खाका का नाम क्या है, तो वो है Najir Ahmad ki kahani. मतलब ये पहले khaka negar है और इन्होंने जो पहला खाका लिखा है वो खुद Najir Ahmad ki kahani है। और इसका तो पूरा ये टाइटल नहीं दिया गया। इसका पूरा टाइटल पता है क्या है, Najir ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ठीक है। तो यहाँ पर इतना ही आप लोगों के बुक में दिया है Najir ahmad ki kahani, ये पूरा टाइटल नहीं दिया है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। मैं आप लोगों को तो पूरा टाइटल बता दी, ये पहला खाका है। आगे देखिए, mirja Farhatullah beg की पैदाइश हुई है अगस्त 1885 को, ठीक है, मोहल्ला चूड़ी वलान दिल्ली में। ये कौन बोलते हैं, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह कहते हैं कि मेरा जो पैदाइश हुआ है वो अगस्त 1885 को हुआ है। लेकिन उनका जो घर वाले बोलते हैं या फिर पता लगाया गया है तो उनका पैदाइश सितंबर 1883 को। लेकिन अब आप लोगों के बुक में ना सही किसको माना गया है, 1885 को, क्योंकि जो mirja Farhatullah beg कहेंगे वही तो सही है ना। तो वो खुद बोलते हैं कि मेरा जो आ, क्या है पैदाइश है वो अगस्त 1885 को हुआ है, ठीक है। 1883 पर नहीं जाना है, इसको हटा देना है, 1885 राइट है, ठीक है। अब बात आती है mirja Farhatullah beg के वालिद का नाम क्या है, तो उनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम है मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बेग, ये याद रखना है। इनकी तसानीफ़ यानी कि इनका क्रिएशन, इन्होंने क्या क्या लिखा, तो देखिए दिल्ली की एक यादगार मुशायरा, ये इनका खाका है, फूल वालों की सैर, ये सब इनका क्या है, तसानीफ़ है, क्रिएशन है जो इन्होंने क्रिएट किया है mirja Farhatullah beg ने। और इनका एक मज़ामीन है, मज़ामीन फ़रहत, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है, ऐसे है। अब बात करते हैं mirja Farhatullah beg की जो इंतकाल हो गई थी, उनका मौत हो गया था, वो हो गया था 27 अप्रैल 1947 ईस्वी को, 1947। देखिए जब हम लोगों का देश आज़ाद हुआ था वो 15 अगस्त 1947 को हुआ था ना, तो यहाँ पर ये अप्रैल में ही इनका इंतकाल हो गया, लेकिन 1947 में ही हुआ है, ठीक है। तो ये कोई दिक्कत नहीं, इसको याद कर लेना है, ठीक है। mirja Farhatullah beg के जद अमजद मिर्ज़ा अफजल बेग बदख्शां से तर्क वतन करके शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आए। यानी कि जो mirja Farhatullah beg के दादा परदादा बोल सकते हैं, उनके पूर्वज, क्या नाम था उनका, मिर्ज़ा अफजल बेग। ये बदख्शां से, बदख्शां जगह है, बदख्शां से तर्क वतन करके यानी कि उस जगह को छोड़ करके शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आए। यानी कि उस हिंद, हमारे हिंदुस्तान पर किसका ज़माना चल रहा था, किसका राज चल रहा था, शाह आलम सानी का। उन शाह आलम सानी के ज़माने में उन्होंने हिंदुस्तान में तशरीफ़ रखी, तशरीफ़ लाई, ठीक है, यानी कि बदख्शां को छोड़कर हिंदुस्तान में आ गए।
ठीक है, तो यहाँ तक तो हो गया mirja Farhatullah beg के बारे में। अब ज़रा इस खाका को समझ लीजिए, इसमें कितने क्या क्या बताया गया है और इसमें नज़ीर अहमद की शख्सियत को बताया गया है कि किस तरह के वो इंसान हैं। तो देखिए, इसमें टोटल किरदार का मैं नाम लिख दी हूँ। एक है नज़ीर अहमद, तो खुद रहेंगे ही क्योंकि उन्हीं के बारे में बताया जा रहा है, और फ़रहतुल्लाह बेग, मियादानी, मिस्टर रज़ा। ठीक है, नज़ीर अहमद जो है वो टीचर रहते हैं, मौलवी साहब रहते हैं, और उसके बाद से फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी ये एक दूसरे के फ्रेंड रहते हैं, दोस्त रहते हैं। ठीक है, जिगरी दोस्त, जो कि नज़ीर अहमद के पास पढ़ने के लिए जाते हैं, मौलवी साहब के पास पढ़ने के लिए जाते हैं फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी। देख रहे हैं, ये फ़रहतुल्लाह बेग के स्टूडेंट लाइफ का ये कहानी है, ठीक है, पहलू है। और उसके बाद से एक रहते हैं मिस्टर रज़ा, ये मिस्टर रज़ा जो कि ये क्लासमेट रहते हैं, फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी का ये क्लासमेट क्लास साथी रहते हैं। हिंदू कॉलेज में जब फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी पढ़ने जाते थे ना, तो वहीं के वहीं का ये दोस्त रहता है मिस्टर रज़ा। ठीक है, अब देखिए जो mirja Farhatullah beg है और मियादानी है, ये एक दूसरे के दोस्त रहते हैं, बचपन के दोस्त, और ये जाते हैं मदरसा, मदरसा से साढ़े ग्यारह बजे आते हैं और उसके बाद से अपना खाना पीना करते हैं, खाना वाना खाते हैं और उसके बाद से अपना सबक का मुताला करते हैं, अपना होमवर्क बनाते हैं और राइट एक बजकर तीस मिनट पर यानी कि डेढ़ बजे नज़ीर अहमद के पास पढ़ने चले जाते हैं। ठीक है, और यहाँ पर याद रखिएगा फ़रहतुल्लाह बेग नज़ीर अहमद के बारे में ये बताया है कि जो नज़ीर अहमद जो है यानी कि मौलवी साहब, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट इंसान हैं, ये ज़ुबान के पक्के हैं, इनको अपने काम में एक मिनट भी लेट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर जब इनको नज़ीर अहमद कितना बजे टाइम दिए थे, डेढ़ बजे, डेढ़ बजे फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी को पहुँच जाना है। अगर एक बजकर इकतीस मिनट, एक मिनट भी लेट होता था ना, तो नज़ीर अहमद इनको बहुत डांटते थे और नहीं पढ़ाते थे। ठीक है, तो यहाँ पर फ़रहतुल्लाह बेग क्या बता रहे हैं, नज़ीर अहमद के बारे में बता रहे हैं। देख रहे हैं, नज़ीर अहमद के बारे में मालूम चल रहा है, हम लोग उनकी शख्सियत के बारे में मालूम चल रहा है कि वो किस तरह के इंसान हैं। तो क्या मालूम चला, वो ज़ुबान के पक्के हैं और उसके बाद से वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं और उसके बाद से हाँ, क्या उनको एक सेकंड भी लेट पसंद नहीं है, उनको हर काम समय पर हो जाना चाहिए। ठीक है, तो हुआ यूँ कि फ़रहतुल्लाह बेग मियादानी जल्दी जल्दी मदरसा से आए साढ़े ग्यारह बजे, सब खाना वाना खाकर और उसके बाद से अपना सबक होमवर्क बनाकर डेढ़ बजे, अभी एक बजने में, डेढ़ बजने में पाँच मिनट कम था तो नज़ीर अहमद के घर पहुँच गए। ठीक है, यानी कि मौलवी साहब के घर पहुँच गए। मौलवी साहब के घर पहुंचने के बाद फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी गए, उनके कमरे में घुसे तो नज़ीर, मतलब नज़ीर अहमद बोलिए या फिर मौलवी साहब बोलिए, बात तो एक ही है। तो मौलवी साहब अंदर बुलाए और देखिए मौलवी साहब के पढ़ाने का तरीका क्या था कि वो चौकी पर बैठा करते थे। मौलवी साहब चौकी पर, चौकी समझते हैं ना, बेड पर, बेड पर बैठा करते थे और उसके बाद से फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी इन दोनों को भी अपने शागिर्द को, शागिर्द मतलब स्टूडेंट, तो अप इन दोनों स्टूडेंट को भी चौकी पर ही बैठाया करते थे। ठीक है, तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है और तब पढ़ाते थे।
तो नज़ीर अहमद अंदर बुलाए, फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी जाकर बैठ गए। और उसके बाद से नज़ीर अहमद यानी कि मौलवी साहब बोले कि बताओ क्या जानते हो, क्या पढ़े हो, ठीक है। तो फ़रहतुल्लाह बेग मियाँदानी अपनी किताब दिए पढ़ाने के लिए, ठीक है। नज़ीर अहमद देखे और पढ़ाए, जैसे भी पढ़ाए लेकिन बहुत अच्छा पढ़ाए। फ़रहतुल्लाह बेग मियाँदानी के दिल पर एक तरीके से कोई भी बोझ नहीं था, जो भी पढ़ाए हर एक एक चीज़ समझ में आया। और याद रखिएगा फ़रहतुल्लाह बेग अपने पढ़ाई में क्या गलतियाँ किया करते थे, तो एराब की गलतियाँ किया करते थे। एराब यानी कि ज़बर, ज़ेर, पेश, तशदीद, ये जब होता है ना ज़बर ज़ेर पेश, इसकी गलतियाँ किया करते थे। यानी कि कभी ज़बर को ज़ेर बोल देते थे, पेश को तशदीद बोल देते थे, तशदीद को ज़ेर, ज़बर को पेश, इस तरह बोल दिया करते थे। इस तरह का एराब की गलतियाँ होती थी फ़रहतुल्लाह बेग को, ठीक है। और मियाँदानी की कौन सी गलती हुआ करती थी, तो ये शेर को ना नस्र की तरह पढ़ते थे। जैसे कि शेर व शायरी होता है ना, उसका पढ़ने का अंदाज़ अलग होता है, तो ये शेर व शायरी को शेर व शायरी की तरह नहीं पढ़ा करते थे, वो नस्र की तरह, बातचीत की तरह पढ़ दिया करते थे, ठीक है। तो इन दोनों से गलतियाँ यही होती थी। जैसे भी हुआ नज़ीर अहमद इन दोनों को पढ़ाए, पढ़ाने के बाद इन लोगों को बहुत अच्छा खुशी महसूस हुआ, ठीक है। अब छुट्टी हो गया। और उसके बाद से अगले दिन फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी अपने हिंदू कॉलेज में गए, कॉलेज में भी पढ़ने जाते थे, तो वहाँ पर गए तो वहाँ पर तो नज़ीर अहमद का पूरा तारीफ़ के पुल बांध दिए, मतलब इतना तारीफ़ किए कि जो मौलवी साहब है वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, बहुत अच्छा समझाते हैं, ठीक है। ये दोनों क्या किए, मिलकर बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर दिए। अब पूरे हिंदू कॉलेज में बहुत ज़्यादा चर्चा होने लगा मौलवी साहब का, ठीक है। और उसके बाद से हुआ यूँ कि इन्हीं का क्लासमेट था, दोस्त था मिस्टर रज़ा। इन दोनों फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी का क्लासमेट कौन था, मिस्टर रज़ा। अब वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया कि मुझको भी क्या करना है, मौलवी साहब के पास जाकर पढ़ना है, ठीक है। तो मिस्टर रज़ा फ़रहतुल्लाह बेग से बोला कि तुम लोग जाकर मौलवी साहब से पहले पूछ लेना कि मुझको पढ़ने आना है तो क्या वो इजाज़त देंगे तो मैं आऊँगा, ठीक है। तो फ़रहतुल्लाह बेग बोले अरे चलो तुम क्या ज़रूरी है पूछना, चलो वो मौलवी साहब पढ़ा देंगे। लेकिन मिस्टर रज़ा बोले नहीं, तुम पहले मौलवी साहब से पूछ कर आना तभी मैं आऊँगा पढ़ने के लिए, ठीक है। तो अगले दिन फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी गए नज़ीर अहमद के मौलवी साहब के पास पढ़ने के लिए। तो बोले मौलवी साहब से कि फ़रहतुल्लाह बेग बोले कि मिस्टर रज़ा हमारा एक दोस्त है मिस्टर रज़ा, वो आपके पास पढ़ना चाहता है, ठीक है, वो आपसे इजाज़त ले कर ही वो आएगा पढ़ने के लिए। तो नज़ीर अहमद बोले क्यों नहीं, अभी क्यों नहीं लेकर आ गए, ज़रा उसका भी मैं देख लेता कि वो कितना पढ़ा लिखा है, ठीक है। तो फ़रहतुल्लाह बेग बोले नहीं, मिस्टर रज़ा चाहता था कि आपसे पहले इजाज़त ले ले। तो मौलवी साहब बोले कोई दिक्कत नहीं है, उसको लाना, कल लेकर आना, ज़रा उसको भी देख ले कि वो कितना पढ़ा लिखा है, ठीक है। तो अगले दिन फ़रहतुल्लाह बेग, मियाँदानी और मिस्टर रज़ा तीनों जन क्या है, नज़ीर अहमद के घर आए पढ़ने के लिए।
और उसके बाद से Najir Ahmad यानी कि मौलवी साहब क्या बोल, बोले मिस्टर रज़ा से कि मिस्टर रज़ा चलिए आप अपना सबक स्टार्ट कीजिए, पढ़ना स्टार्ट कीजिए। तो वो जो Najir Ahmad है वो मुतनब्बा, यहाँ पर याद रखिएगा, मुतनब्बा की शेर मिस्टर रज़ा को पढ़ने के लिए दी कि ये शेर पढ़ कर दिखाइए। किसका शेर था, किसका लिखा हुआ शेर था? मुतनब्बा का, ठीक है। और तो Najir Ahmad मतलब मौलवी साहब दिए मुतनब्बा की शेर मिस्टर रज़ा को पढ़ने के लिए। तो जैसे ही वो पढ़ना स्टार्ट किए तो देखिए इनकी गलती क्या थी। ये तो एराब की गलती नहीं किया करते थे, ज़बर ज़ेर पेश ये ठीक था इनका, लेकिन ये शेर को नस्र में बदलने में मियाँदानी को भी पीछे छोड़ दिए। मतलब ये भी जिस तरह शेर को, शेर व शायरी को शेर व शायरी की तरह नहीं पढ़ा करते थे, ये भी बातचीत की तरह पढ़ा करते थे और इतना मतलब क्या बोले, इतना ख़तरनाक पढ़े कि मियाँदानी को पीछे छोड़ दिए, ठीक है। अब चुपचाप जो है मौलवी साहब देखते रहे, देखते रहे, देखते रहे और फिर कुछ देर के बाद बोले कि मिस्टर रज़ा, मियाँ रज़ा ज़रा रुकिए, मैं आपसे एक बात बोलूँ? तो मिस्टर रज़ा बोले कि जी मौलवी साहब बोलिए, ठीक है। तो Najir Ahmad बोले कि अपने वादे से मुकर तो नहीं जाओगे? तो रज़ा बोले कि नहीं नहीं मौलवी साहब आप बोलिए। तो मौलवी साहब बोले कि देखो तुम कल से मेरे यहाँ पढ़ने मत आना, ठीक है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि कभी प-, मेरे पास पढ़ने ही मत आना, पहले तुम जाओ दस पंद्रह दिन दूसरे जगह और वहाँ पर जाकर बेसिक नॉलेज लो उर्दू का, उसके बाद मेरे पास पढ़ने आना, ठीक है। तुम्हें शेर शा-, शेर व शायरी उसके बाद से नस्र में कोई फ़र्क ही नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। पहले जाकर बेसिक नॉलेज लो फिर पढ़ने आना। हमें क्या मालूम था कि मुतनब्बा की शेर को मिस्टर रज़ा पढ़कर इस तरह गला घोट देंगे, ठीक है। ये कौन बोले? मौलवी साहब बोले। यानी कि जो मिस्टर रज़ा थे वो उस मुतनब्बा के शेर को, मुतनब्बा का लिखा हुआ शेर को इतना मतलब गलत तरीके से पढ़ा कि Najir Ahmad जो मौलवी साहब हैं उनको बहुत उनसे मतलब सुना नहीं गया, ठीक है। और उसीलिए वो लास्ट में बोले कि मेरे पास मत आना पढ़ने के लिए, तुम जब बेसिक नॉलेज सीख जाना, उर्दू का बेसिक नॉलेज ले लेना, फिर तुम आना, ठीक है। तो अगले दिन तो ऐसे मिस्टर रज़ा भागे कि दोबारा ना आए, ऐसे गायब हुए कि मतलब Najir Ahmad मौलवी साहब मिस्टर रज़ा की बहुत ज़्यादा बेइज्जती कर दिए, ठीक है। उसके बाद से मिस्टर रज़ा दोबारा दिखे ही नहीं। इसी तरह फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी Najir Ahmad के पास यही दोनों शागिर्द थे, दो ही स्टूडेंट थे जो मौलवी साहब के पास पढ़ने जाते थे, ठीक है। अब एक दिन हुआ क्या कि Najir Ahmad यानी कि मौलवी साहब इन दोनों शागिर्दों को पढ़ा रहे थे। पहले वो फ़रहतुल्लाह बेग को दिए पढ़ने के लिए। फ़रहतुल्लाह बेग उस दिन इतना ज़्यादा एराब की गलतियाँ की है, ज़बर को ज़ेर, ज़ेर को पेश, पेश को तशदीद बनाने में इतना ज़्यादा गलती की है कि मौलवी साहब मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए, ठीक है। अब उन्होंने मियादानी को दी पढ़ने के लिए, तो मियादानी भी शेर व शा-, शेर को नस्र में बदलने में कुछ पीछे नहीं हटे, उन्होंने भी बहुत अच्छे तरीके से शेर को नस्र में बदल डाला, ठीक है। अब तो मौलवी साहब को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया और उनका गुस्सा एक सौ दस डिग्री ऊपर चला गया, ठीक है। अब वो गुस्से में आकर सारा किताब को उठाकर यूं फेंके, जाकर आंगन में गिरा, और क्या बोले पता है मौलवी साहब की, निकल जाओ तुम दोनों मेरे घर से, मैं तुम लोगों को अब नहीं पढ़ाऊँगा, जाओ तुम लोग मेरे पढ़ने के लायक नहीं हो, ठीक है। अब फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी चुपचाप थे। मियाँदानी बोले इशारे इशारे में फ़रहतुल्लाह बेग से कि अब निकलना ही पड़ेगा। फ़रहतुल्लाह बेग बोले नहीं, हम लोग पढ़ कर ही जाएंगे, ठीक है। अब फ़रहतुल्लाह बेग मियाँदानी चुपचाप बैठे रहे, उठे नहीं। अब इन लोग ठान लिए थे कि नहीं हम लोग पढ़ कर ही जाएंगे मौलवी साहब से। अब कुछ देर देख रहे हैं मौलवी साहब की ये जो दोनों हैं वो टस से मस नहीं हो रहे हैं, निकल ही नहीं रहे हैं घर से बाहर, ठीक है। तो मौलवी साहब बोले कि क्यों नहीं जा रहे हो, जाओ निकलो, ठीक है। तो फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी क्या किए, फ़रहतुल्लाह बेग बोले कि नहीं हम लोग नहीं जाएंगे, जब तक मुझे कोई धक्के मार कर बाहर नहीं निकालता तब तक हम लोग नहीं जाएंगे, अगर निकाल भी देता है धक्के मार कर तो फिर हम लोग वापस आएंगे, लेकिन आपसे पढ़ कर ही जाएंगे, ठीक है। अब मौलवी साहब का गुस्सा थोड़ा नरम हुआ सहमे इस बेहयाई को देखते हुए, ठीक है। तो मौलवी साहब बोले कि ठीक है मत जाओ, लेकिन मैं तुम लोगों को एक अक्षर भी नहीं पढ़ाऊँगा, एक लफ्ज़ भी नहीं पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो फ़रहतुल्लाह बेग बोले ठीक है मत पढ़ाइए, लेकिन बिना पढ़े हम लोग जाएंगे ही नहीं। तो फिर मौलवी साहब पता है क्या बोले कि बेटा देखो मेरा तबीयत ख़राब है, तुम आज जाओ कल आ जाना वापस, ठीक है। इस तरह का बात सुनकर मियाँदानी उठकर मतलब जाना स्टार्ट कर दिए, मतलब उठ खड़ा हुए, लेकिन फ़रहतुल्लाह बेग फिर बैठा दिए और बोले कि हम लोग पढ़ेंगे तो आज ही पढ़ेंगे और आज ही पढ़ेंगे तो अभी पढ़ेंगे, आपको पढ़ाना है तो पढ़ाइए वरना हम लोग यहाँ से नहीं जाएंगे। और आखिरकार लास्ट में मौलवी साहब को बात माननी ही पड़ी। यहाँ पर मौलवी साहब हार गए और उनके जो दोनों स्टूडेंट थे, शागिर्द थे, वो जीत गए और मौलवी साहब को आखिर में इनको पढ़ाना पड़ा। और पता है मौलवी साहब लास्ट में क्या बोले कि तुम जैसे शागिर्दों को अल्लाह महफूज रखे, ठीक है, तुम जैसे शागिर्द जो है वो हर किसी टीचर को नहीं मिलता है, महफूज रखे तुम लोगों को अल्लाह ताला। ये बेहयाई नहीं है, ये पढ़ने का शौक़ है जो तुम लोगों के अंदर है। कोई भी स्टूडेंट, कोई भी शागिर्द है, अगर उसको शौक़ है पढ़ने का तो वो अपने टीचर का बुरा भला सब कुछ सुनता है, अपने टीचर के सामने झुक कर रहता है, हर एक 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 बात को मानता है, ठीक है। और जो बदशौक़ होते हैं उनको पढ़ने का शौक़ नहीं रहता, टीचर के डांटने पर भगाने पर वो चुपचाप निकल जाते हैं। लेकिन जो जिसको पढ़ने का शौक़ रहता है ना, वो किसी भी तरह अपने टीचर को मना लेता है पढ़ने के लिए, ठीक है। और आखिर में मौलवी साहब पता है क्या बोले कि मैं तुम लोगों को आजमा रहा था कि तुम लोग के अंदर कितना पढ़ने का शौक़ है, अगर तुम लोग मेरे घर से निकल कर उसी वक्त चले जाते ना चुपचाप, तो मैं तुम लोगों को दोबारा वापस आने भी नहीं देता, ठीक है। लेकिन तुम लोगों के अंदर पढ़ने का शौक़ है, तुम तो उस्ताद के भी उस्ताद निकले, यानी कि तुम लोग मेरे शागिर्द हो लेकिन तुम लोग ही मेरे क्या निकले, उस्ताद निकले, टीचर निकले, टीचर के भी टीचर, ठीक है। और लास्ट में उन्होंने कहा कि ऐसे जो शागिर्द है, ऐसे स्टूडेंट है, खुदा सबको नसीब करे, ठीक है। और यहीं पर आप लोगों का ये जो खाका है वो कंप्लीट होता है और यहाँ पर आप लोगों के Najir Ahmad की शख्सियत के बारे में मालूम चल गई, ठीक है। अब ज़रा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को भी देख लेते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उसके क्वेश्चन देखिए मैं आप लोगों का कहकशां का बुक ले ली और इस फर्स्ट चैप्टर ही है ना, इसका क्वेश्चन आंसर मैं निकालती हूँ। हाँ, तो यहाँ पर जो सवाल है वो आप बताएं, यानी कि आप लोगों को बताना है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। सबसे पहला सवाल है, उर्दू का पहला बाज़ाब्ता खाका कौन सा है? उर्दू का पहला खाका कौन है? तो वो है Najir Ahmad ki kahani. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी में है डॉक्टर Najir Ahmad ki kahani, कुछ मेरी और कुछ उनकी जुबानी। ठीक है, तो ये लगा दीजिएगा। दूसरा सवाल है, उर्दू का पहला khaka negar कौन है? उर्दू का पहला khaka negar है mirja Farhatullah beg, option number D है, लगा दीजिए। तीसरा सवाल है, नज़ीर अहमद फ़रहतुल्लाह बेग के कौन थे? नज़ीर अहमद फ़रहतुल्लाह बेग के टीचर थे, उस्ताद थे। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा, उस्ताद। ठीक है, चार नंबर सवाल है, फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन थे? तो फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में मियाँदानी थे, ये दोनों जन मदरसा पढ़ने जाते थे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी। ओके, पाँच नंबर सवाल है, नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है? जो नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ है वो किस सिन्फ से, किस कैटेगरी से? तो वो नाविल से है, ये नॉवेल लिखा करते थे नज़ीर अहमद। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा। ये हो गया आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अब बात आती है मुख्तसर गुफ्तगू की। सबसे पहला सवाल है, फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी मौलवी साहब के घरेलू घर क्यों जाते थे? सॉरी, घर क्यों जाते थे? फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे? तो तालीम हासिल करने के लिए, ठीक है, पढ़ने के लिए जाते थे। दूसरा सवाल है, किस अरबी शायर से मुतालिक सबक को पढ़ने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई? किस अरबी शायर, कौन से अरबी शायर थे जिसको पढ़ने के दौरान मिस्टर रज़ा जो थी, मिस्टर रज़ा जो थे उनकी छुट्टी हो गई, मतलब मौलवी साहब उनको भगा दिए? तो वो थे मुतनब्बा। मुतनब्बा की शेर पढ़ रहे थे मिस्टर रज़ा और उसी में गलती किए, जिसके वजह से मौलवी साहब इनको बोल दिए कि कल से मत आना। ठीक है, तीसरा सवाल है, फ़रहतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ करते थे? फ़रहतुल्लाह बेग किस तरह की गलती किया करते थे? तो एराब की गलती किया करते थे, ज़बर ज़ेर पेश। ठीक है, चार नंबर सवाल है, मियाँदानी शेर पढ़ने में कैसी गलतियाँ किया करते थे? तो मियाँदानी शेर पढ़ने में शेर को नस्र की तरफ पढ़ दिया करते थे। ठीक है, पाँच नंबर सवाल है, मौलवी साहब को पढ़ाने का क्या तरीका था? तो यहाँ पर मौलवी साहब के पढ़ाने का तरीका आप लोगों को बता देना है कि वो चौकी था और चौ, चौकी के बीच में वो बैठा करते थे और बाकी सभी शागिर्दों को साइड में बैठाया करते थे। इस तरह उनके पढ़ाने का तरीका था। ठीक है, और पढ़ाने के बाद मतलब स्टूडेंट जो शागिर्द थे उनके दिल में एक तरीके से बोझ की तरह महसूस नहीं होता था, उनको हर एक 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 चीज़ समझ में आ जाता था। ठीक है, अब बात आती है तफसीली गुफ्तगू की। तफसीली सवाल आते हैं, लंबा लंबा आंसर वाला। सबसे पहला सवाल है, मौलवी साहब अपने शागिर्दों से क्यों गुस्सा हो गए थे? मौलवी साहब जो थे अपने शागिर्दों से क्यों गुस्सा हो गए थे? तो क्योंकि जो दोनों शागिर्द थे mirja Farhatullah beg, वो एराब की बहुत ज़्यादा गलती कर दिए थे उस दिन, और मियाँदानी जो थे वो शेर को नस्र में बदलने में कुछ पीछे भी नहीं थे, बहुत ज़्यादा शेर को नस्र में इतना गलतियाँ मतलब घटिया पढ़े कि मौलवी साहब बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए। ठीक है, दूसरा सवाल है, फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद से क्या सीखा? फ़रहतुल्लाह बेग जो थे अपने टीचर से क्या सीखा? यही सीखा कि जो जिस स्टूडेंट, जिस शागिर्द के अंदर पढ़ने का शौक़ होता है वो खुद अपने टीचर को मना लेते हैं, दबा लेते हैं, लेकिन जिस स्टूडेंट के अंदर पढ़ने का शौक़ नहीं होता है वो चुपचाप निकल जाते हैं। ठीक है, ये हो गया। तीसरा सवाल है, फ़रहतुल्लाह बेग की khaka negari के बारे में लिखिए। फ़रहतुल्लाह बेग की khaka negari के बारे में बताना है कि वो किस तरह की खाका लिखा करते हैं। तो ये उनका पहला खाका है, बहुत बढ़िया था खाका, तो आप लोगों को उनके khaka negari के बारे में बताना है, तारीफ़ करना है। ठीक है, यहाँ पर देखिए सवाल है, जब तक कोई धक्के दे कर ना निकालेगा उस वक्त तक तो हम जाते नहीं, और जाएंगे तो अभी फिर आ जाएंगे। यह कौल किसका है, ये किसने कहा है? तो ये तो फ़रहतुल्लाह बेग ने कहा है। और इसी से जुड़ा दूसरा सवाल है, इस कौल में धक्के देने की बात क्यों कही गई है? तो यहाँ पर धक्के देने की बात इसलिए कही गई है क्योंकि फ़रहतुल्लाह बेग मियाँदानी टस से मस नहीं हो रहे थे, निकल ही नहीं रहे थे बाहर, इसीलिए धक्का देकर निकालने की बात की गई है। ठीक है, आगे देखिए अगला सवाल है, खुदा महफूज रखे तुम जैसे शागिर्द भी किसी के ना होंगे। शागिर्द क्या हुए, उस्ताद के उस्ताद हो गए। अच्छा भाई मैं हारा मैं हारा, अच्छा खुदा के लिए किताब उठा लाओ और सबक पढ़कर मेरा पंड छोड़ो। ठीक है, ये किसने कहा है, यह कौल किसका है? फर्स्ट सवाल यही है। तो ये मौलवी साहब ही बोले हैं कि भाई खुदा महफूज रखे तुम जैसे शागिर्दों को, तुम लोग शागिर्द क्या उस्ताद के उस्ताद हो गए हो। ठीक है, जाओ मैं हार गया, लेकर आओ किताब, मैं तुम लोग को पढ़ाऊँ और मेरा जल्दी से फंदा छोड़ो। ठीक है, दूसरा सवाल है इसी से जुड़ा, यह बात किससे कही गई है? ये बात किससे कही गई है? तो ये शागिर्दों से कही, फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी से कही गई है। ठीक है, तीसरा सवाल है इसी से रिलेटेड कि इस कौल में किससे छुटकारा पाने की बात कही गई है। ठीक है, तो इस कौल में जो अभी मैं आप लोगों को पढ़कर बताई, इसमें मौलवी साहब जो है ना अपने शागिर्दों से छुटकारा पाने की बात कह रहे हैं। ठीक है, चार नंबर सवाल है इसी से रिलेटेड, इस कौल में कौन किसका उस्ताद हो जाता है? इस कौल जो मैं आप लोगों को अभी पढ़ी ना, इस कौल में कौन किसका उस्ताद हो जाता है? तो इस कौल में फ़रहतुल्लाह बेग मियाँदानी जो दोनों शागिर्द रहते हैं, ये Najir Ahmad के उस्ताद बन जाते हैं, उस्ताद के भी उस्ताद बन जाते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का फर्स्ट चैप्टर ट्वेल्थ क्लास के Kahkasha book का कंप्लीट होता है क्वेश्चन आंसर के साथ। ठीक है, इस चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।